Gyan the treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे 60 संकेत 60 जो ये बताएंगे कि आपको किसी से प्यार हो गया है। ये लड़का और लड़की दोनों पे डिपेंड करता है। देखिए, प्यार कुदरत का दिया हुआ वह खूबसूरत तोहफा है जो ज़िंदगी में एक बार सभी को मिलता है। इसके एहसास से कोई भी अनछुआ नहीं रह सकता। कुछ लोगों के जीवन में बहुत जल्दी प्यार की बहार आ जाती है, जबकि कुछ लोगों की ज़िंदगी में प्यार थोड़ा देर से आता है। किसी किसी को कब और कहाँ प्यार हो जाए ये कहा नहीं जा सकता, लेकिन जब किसी को किसी से प्यार होता है तो ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिक बदल जाती हैं। प्यार का एहसास हमारी सोच के साथ साथ हमारी ज़िंदगी की दिनचर्या पर भी असर डालता है। जब हमें प्यार होता है तो कुछ चीज़ें हमें बहुत अच्छी लगने लगती है। प्यार में इंसान कभी कभी बड़ी बेवकूफ़ी वाले काम कर देता है, जिससे वो मजाक का पात्र भी बन जाता है। प्यार में कभी कभी इंसान बहुत खुश रहता है तो कभी कभी बहुत गंभीर हो जाता है। कभी कभी उसे लगता है कि वो दुनिया का मुश्किल से मुश्किल काम भी कर सकता है, तो कभी कभी उसका मन काम करने का लगता ही नहीं है। और भी ऐसे बहुत से लक्षण हैं जो प्यार होने के बाद दिखाई देने लग जाते हैं। तो मैं वही सारे संकेत आपको बताने वाला हूँ कि जब प्यार होता है तो क्या क्या घटनाएं घटती हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताने जा रहे हैं कि जब आप जब भी मिलने जाते हैं अपने लवर से, तो उसकी पसंद की चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक, फ्रूट या अपने हाथ से कुछ बना कर लेके जाते हैं। सड़क पर चलते हुए एक दूसरे को टच करने की कोशिश करते हैं। रेस्टोरेंट, शॉपिंग का बिल, किराया सब खुद पे करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो लड़का हो या लड़की। लड़कियों के पास तो देखिए ज़्यादातर पैसे होते नहीं, फिर भी कोशिश करती है कि हम पे करें और अपने बॉयफ्रेंड का खर्च नहीं होने दें। फिर चाहे खुद को 2 घंटे इंतज़ार करना पड़े, लेकिन अपोजिट वाले को 1 मिनट का भी इंतज़ार नहीं करवाते हैं। हालांकि लड़कियां ज़्यादातर लेट होती है। सड़क पार करते समय उसका हाथ पकड़कर सड़क पार करवाते हैं। ये लड़कों पे ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। वो मौका देखते हैं कि यार सड़क पार कराना है तो <laughs> हाथ पकड़ लो लड़की का। फिर अगर सड़क पर चल रहे हैं तो उसे किनारे की ओर देखते हैं और ख़ुद सड़क की ओर चलते हैं। लड़कों की आदत होती है। अगर शॉपिंग करने जा रहे हैं तो सारा सामान खुद उठाते हैं, ये भी लड़कों पे इम्प्लीमेंट होता है। उसके किसी भी काम के लिए मना नहीं करते हैं, चाहे काम कितना ही मुश्किल क्यों ना हो। उसके मना करने के बावजूद भी उसके फ़ोन में रिचार्ज करवाते हैं। ये सारी चीज़ें लड़कों पे इम्प्लीमेंट हो रहा है जो अभी मैं बता रहा हूँ। व्हाट्सएप पर मैसेज करने के बाद बार बार ये चेक करते हैं कि अभी पढ़ा है कि नहीं, अभी तक ब्लू टिक क्यों नहीं हुआ।
Facebook, WhatsApp message, romantic Facebook पे व्हाट्सअप मैसेज पर रोमांटिक स्टेटस डालते हैं तथा love या मोटिवेशनल बातें शेयर करते हैं। दिन की शुरुआत उससे बात करके होती है और उसको गुड नाइट बोलने के बाद ही सोने जाते हैं। रेस्टोरेंट में उसकी पसंद का खाना तथा उसके पसंद की कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, चाहे वो खुद उस चीज़ को पसंद करे या नहीं करे। उसकी नज़रों में अच्छा बनने की कोशिश करने लगते हैं। ये भी लड़कों पे ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। अगर रास्ते में अपने दोस्त के साथ हों और वो मिल जाए तो दोस्तों को छोड़कर उसके साथ चल देते हैं। ये भी लड़कों पे ऊपर ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। फिर पब्लिक प्लेस, रेस्टोरेंट आदि में एक दूसरे को छेड़ते हैं और ये भी भूल जाते हैं कि आपके आसपास और भी लोग मौजूद हैं, क्योंकि प्यार अंधा होता है। उन्हें लगता है कि दुनिया उन्हें नहीं देख रही है, पर दुनिया उन्हें देखती है। फिर दोस्तों से झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। दोस्तों के साथ कहीं आना जाना, खेलना या उठना बैठना कम कर देते हैं। भगवान में आस्था बढ़ जाती है। मंदिर, मज़ारों पर जाकर मन्नत मांगना शुरू कर देते हैं। जहाँ जहाँ उसका आना जाना है वहाँ पर मंडराना शुरू कर देते हैं। ये भी लड़कों पे इम्प्लीमेंट होता है, लड़कियों पे इम्प्लीमेंट नहीं होता है। कहीं पर भी उसका जिक्र होने पर चेहरे पर रौनक बढ़ जाती है। उसके पसंद के कपड़े पहनना शुरू कर देते हैं। इंटरनेट पर उसके नाम का अर्थ ढूंढना शुरू कर देते हैं। कंपनी में अगर बॉस डांट दे तो भी बुरा नहीं लगता है, बोले चलो ठीक है यार। चाहे जाना कहीं पर भी हो, लेकिन जाते उसकी गलियों से गुजर कर हैं। ये लड़कों पे ज़्यादातर इम्प्लीमेंट होता है। अगर उससे मिलने जाना हो तो तय समय से बहुत पहले पहुंच जाते हैं। ये भी लड़कों पे ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। दिन में कई बार शीशा देखने लग जाते हैं, अपने लुक्स पर ध्यान देने लग जाते हैं। अपने ईमेल आईडी, कंप्यूटर आदि का पासवर्ड उसके नाम पर रख लेते हैं। अखबारों में, किताबों में या इंटरनेट पर love टिप्स और love स्टोरीज पढ़ने में रुचि लेने लग जाते हैं। अपना बर्थडे भले ही याद न रहे, लेकिन उसका बर्थडे हमेशा याद रखते हैं। उसका किसी और के साथ बात करना या किसी और के साथ कहीं आना जाना बुरा लगता है, जलन होने लगती है। शेर, शायरी, गज़ल लिखना शुरू कर देते हैं। अंदाज़ शायराना हो जाता है। ये भी ज़्यादातर लड़कों पर ही इम्प्लीमेंट होता है। प्यार भरे गाने, शेर, शायरी, गज़ल बहुत डूब कर सुनते हैं। ऐसा लगने लगता है कि जैसे कि हर एक लाइन बस उन्हीं के लिए लिखी गई हो। उसके परिवार के लोग अच्छे लगने लगते हैं, भले उसके परिवार के लोग आपको पसंद ना करते हों।
उसके पालतू कुत्ते, बिल्ली सब अच्छे लगते हैं, प्यारे लगने लगते हैं और उसके सामने उन्हें बिना मतलब ही चूम लेते हैं। ये भी लड़कों पे ज़्यादा इम्प्लीमेंट होता है। उसके बिना ज़िंदगी बेकार लगने लगती है, ऐसा लगने लगता है कि उसके बिना जी नहीं पाएंगे। फ़ोन पर नंबर किसी का लगाते हैं लेकिन घंटी उसकी बज जाती है जिससे प्यार करते हैं। उसकी खुशी के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाते हैं। हर पल उसे खुश करने के काम करते रहते हैं या उसे खुश करने के बहाने ढूंढते रहते हैं। उसको देखकर चेहरे पर रौनक आ जाती है। उसके दुखी होने पर खुद भी दुखी हो जाते हैं। ऐसा मन करता है कि किसी भी तरह बस उसका दुख दूर कर दे यार। उसके साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है। उसका बिताया हुआ वक्त पलक झपकते ही बीत जाता है, जो उसके साथ जो वक्त बिताता है। सारे दिन का वक्त भी कम लगने लगता है। रोमांटिक गानों के हर बोल, मूवी का हर रोमांटिक सीन खुद के लिए महसूस होने लगता है। मूवी देखते हुए फिल्म के हीरो की जगह खुद की कल्पना करने लगते हैं, हीरोइन की जगह खुद की कल्पना करने लगते हैं। रोमांटिक गाना सुनना शुरू कर देते हैं, रोमांटिक मूवी देखना अच्छा लगने लगता है। कहीं पर भी अकेले जाना अच्छा नहीं लगता, ऐसा मन करता है कि यार सभी जगह पर वो साथ में जाए। उसकी गैर मौजूदगी में अधूरापन सा महसूस होता है। बार बार नज़रें उसी को ढूंढती रहती है। अपने प्यार में चाहे कितनी भी बहस हो जाए, चाहे कितना भी झगड़ा हो जाए, लास्ट में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। कोई उसकी ज़रा सी बुराई कर दे तो बहुत बुरा लगता है और बुराई करने वाले से झगड़ा तक कर लेता है। अगर वो साथ में ऑफिस में काम करे या स्कूल में, कॉलेज में साथ पढ़ते हैं तो बार बार किसी बहाने से उनको देखते हैं या बात करने की कोशिश करते हैं। लैला मजनू, हीर रांझा, सोहनी महिवाल, शीरीं फरहाद रोल मॉडल बन जाते हैं। ऐसा लगने लगता है कि बस उनके लिए ही बना है, उसके साथ सारी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और अगले 7 जन्मों तक की प्लानिंग कर लेते हैं। फिर उसके अंदर कोई कमी नहीं दिखती है, उसकी सारी कमियों, सारी गलतियों पर प्यार आने लगता है। उसकी हर बात अच्छी लगने लगती है, उसकी बेवकूफ़ी भरी हरकतें भी भाने लगती है। चाहे घर पर हो, ऑफिस में हो या कहीं और हो, ध्यान हमेशा उसी के ख्यालों में डूबा रहता है। उसका फ़ोन, मैसेज, मेल आने का इंतज़ार रहता है। फ़ोन का हर रिंगटोन, हर मैसेज टोन पर मन उछलने लगता है कि शायद उसी का होगा। अगर एक दिन भी उससे बात ना हो या एक दिन उससे मिलना ना हो तो जान निकल जाती है, मन घबराने लगता है, बेचैनी होने लगती है और किसी काम में मन नहीं लगता है। उससे रोज़ाना मिलने को मन करता है और ऐसा मन करता है कि वो हर पल बस हमारे पास रहे, हमारे साथ रहे, हमारी आंखों के सामने रहे। फ़ोन पर बात करने के बाद भी उसे मैसेज करते हैं, व्हाट्सएप पर चैट करते हैं।
उससे चाहे फ़ोन पर कितनी ही बातें हो जाए, लेकिन फिर भी उससे बार बार बात करने का मन करता है। जब इंसान प्यार में होता है तो ज़्यादातर अपने प्यार के बारे में ही सोचता रहता है। उसके हर ख्याल, उसकी हर याद में सिर्फ वही होता है जिससे वो प्यार करता है या जिससे वो प्यार करती है। हालांकि मैंने जितनी चीज़ें बताई हैं ज़्यादातर लड़कों पे इम्प्लीमेंट होता है, फिर भी लड़कियों के बारे में पहले भी एक वीडियो डाल चुका हूँ। तो ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जो प्यार करने वालों में दिखाई दे जाते हैं। और भी बहुत सारे लक्षण हो सकते हैं। इनमें से कुछ लक्षण लड़के और लड़कियाँ दोनों के लिए हैं तथा कुछ लक्षण ज़्यादातर लड़कों के लिए हैं। ये ज़रूरी नहीं कि सभी लक्षण हर के लिए एक ही समान हो, अलग अलग लोगों में अलग अलग लक्षण हो सकते हैं। तो अगर आपके अंदर भी इनमें से किसी तरह का कोई लक्षण दिखाई दे रहा है तो समझ जाना चाहिए कि आप प्यार की गिरफ्त में आ चुके हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ये सिर्फ कुछ समय के लिए है तो ये अट्रैक्शन हो सकता है, लेकिन अगर लगातार बार बार आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो आपका जो प्यार है वो गहरा होता चला जा रहा है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।